हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। देखिए आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर 3 का सेकेंड पार्ट। क्या कहता है, रेशियोज हमें कंपेयर करने हैं, A one by A two, B one by B two, C one by C two. अब पता करना है ये जो इक्वेशंस दिए हैं वो हमारे कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट का केस कौन कौन सा होता था, याद है आपको? देखिए पहला और दूसरा केस कंसिस्टेंट का होता था। क्यों? क्योंकि जिसमें solution एग्जिस्ट करे, या तो वन solution या तो इन्फानाइटली में ही solution है। Solution एग्जिस्ट बस कर रहा है तो वो कंसिस्टेंट कहलाता है, और अगर solution एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो वो इनकंसिस्टेंट कहलाता है। यानी कंसिस्टेंट के लिए हमें दो केसेस मिल रहे हैं, एक तो ये A one by A two not equal to B one by B two, और दूसरा ये तीनों इक्वल, और इनकंसिस्टेंट के लिए एक केस। चलिए चेक करते हैं कौन से केस में हमारा सिचुएशन लाइक करता है। पहला इक्वेशन, इसको अगर हम इस तरह से लिखना चाहें, अच्छा पहले देखिए जनरल फॉर्म लिख लीजिए ताकि आपको आसानी हो लिखने में। A one X plus B one Y plus C one equals to zero. इसके नीचे इस इक्वेशन को उतार लीजिए। देखिए ये हो गया two X minus three Y, देखिए एट उधर है ना, यहाँ में देखिए इक्वल के उस साइड ज़ीरो है तो इधर भी ज़ीरो बना देंगे, एट को इधर लेकर के चले आएंगे, यानी उधर प्लस एट है तो इधर हो गया minus eight equals to zero. कोई साइन नहीं है तो प्लस एट ही है ना, ठीक है। उस हिसाब से अगर हम देखें तो ए वन हमारा क्या हो गया, जो एक्स के साथ लगा हुआ है यानी टू, बी वन क्या हो गया जो हमारा वाई के साथ लगा हुआ है, यानी यहाँ वाई के साथ क्या लगा है माइनस थ्री, और सी वन क्या हो गया हमारे पास जो लास्ट टर्म है यानी कि प्लस सी वन, यहाँ माइनस एट यानी माइनस एट हो गया हमारा। उसी तरह जब आप दूसरा इक्वेशन, दूसरे इक्वेशन को अब आप देखोगे, देखिए दूसरा इक्वेशन क्या है, इसका पहले जनरल फॉर्म लिख लेते हैं, A two X plus B two Y plus C two equals to zero. तो उस हिसाब से जब इसके नीचे लिखेंगे तो क्या लिखेंगे आप, four X minus six Y, देखिए इक्वल टू नाइन है, उधर है तो प्लस नाइन, तो इधर आया तो minus nine equals to zero. अब देखिए कंपेयर कर लेते हैं, तो ए टू किसको कहेंगे, जो एक्स के साथ है, यानी यहाँ एक्स के साथ क्या है फोर, बी टू किसको कहेंगे, जो हमारा वाई के साथ है, यहाँ वाई के साथ क्या है माइनस सिक्स है ना, और सी टू किसको कहेंगे, जो हमारा लास्ट टर्म है, देखिए सी टू, यहाँ लास्ट टर्म क्या है माइनस नाइन, ये भी लिख लिया हमने। अब हमारा काम क्या होता है, रेशियोज़ कंपेयर करना। चलिए रेशियोज़ कंपेयर किया जाए। क्या है रेशियोज़ की कहानी, A one by A two, B one by B two, और तीसरा अगर ज़रूरत पड़े तो C one by C two. देखिए देखा जाए A one by A two कितना था हमारे पास, देखिए यहाँ ए वन टू है, बी टू हमारा फोर है, तो टू बाई फोर, टू बाई फोर, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यानी ये हो गया one upon two. B one by B two कितना है हमारा? Minus three upon minus six, तो हम B one by B two कितना लिख लेंगे? Minus three upon minus six. देखिए minus minus cancel, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये कितना हो गया वन अपॉन टू। हम C one by C two, तो सी वन कितना है हमारे पास माइनस एट और सी टू कितना है माइनस नाइन, तो ये कितना हो गया माइनस एट अपॉन में minus nine, minus minus cancel हो गया, ये हो गया एट अपॉन नाइन। साफ साफ दिख रहा है भैया, ये हाफ है, ये हाफ है, ये एट अपॉन नाइन है, कैसे एक हो सकता है? तो हम लिखेंगे hit since A one by A two equals to B one by B two but not equal to C one by C two, therefore चाहे इम्प्लाइज लिख लीजिए, लाइंस आर पैरेलल। जब पैरेलल वाले सिचुएशन हो तो क्या कहते हैं? No solution exist implies equations are क्या होगा? इनकंसिस्टेंट। ठीक है, क्योंकि थर्ड वाला केस आ रहा है ना। आई होप ये क्वेश्चन पूरी तरह से समझ में आया आपको। कोई भी डाउट लगे एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए, फिर भी डाउट लगे मैं कमेंट में अवेलेबल हूँ, कीजिए कमेंट, मैं एज सुन एज पॉसिबल आपके आंसर करने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.